Hi everyone, I am Vishal. I am studying in class 7. क्या आपको कभी मैसुस्वाएगी, हवा कभी बेठ होता है? तो आईए हमाई एक सिंपल सी अक्टिवीटिक को करके इसे प्रूव करते हैं. इस अक्टिवीटियो करने के लिए हमें दो बरून, धागा और 30 cm का स्केल चाहिए. मैंने स्केल की जगापा एक्साप्लेट का यूज़ किया है, जो 30 cm का है. मैंने इसकी सेंटर पॉइंट पर मार्प करके एक भागे से बांग दिया है, और दोनों चोर पर भागे की मुझब से बरून को बांग दिया है. अब देख सकते हैं कि यह कुछ दराजू का जिसा हो गया है, जिसमें दोनों बरून का वजन एक समान है. अब हम एक बरून में हवा बरेंगे और इसे फिर से बांग देंगे और देखेंगे कि दोनों बरून का वजन समान है की नहीं. अब मैंने इस बरूर में हावा बर दिया और इसे किसे बंग गया है इसके परेमें इडिटे जो गया है इससे ये प्रूप हो जाता है कि हावा पलेवेट होता है थांक यूफ टांक यूफ वर वासिट अगर आपको अच्छा लगा होतो इसे लाइक की जिए और आप इसे अपले तरमे की क्क्राइव करते दे सकते हैं हुआ है